ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। महाराष्ट्र में भाजपा के हाथ से हुकूमत छीन ली गई, अब भाजपा बौखलाती नजर आ रही है। मणिपुर, गोवा, कर्नाटक में किस तरह से खरीद फरोख्त करके हुकूमत तो बना ली, वैसे भी मोदी सरकार के खिलाफ माहौल में इजाफा होता ही जा रहा है। हिंदू मुस्लिम खेल से जनता उग चुकी है, लिहाजा इसका एहसास भाजपा को होता नजर आ रहा है। किसी तरह से असल मुद्दों से भटकाना यही इनका मकसद होता रहा है। लिहाजा मालेगांव बम धमाकों की मुजरिम जो जमानत पर रिहा है और भोपाल से कांग्रेस का दिग्विजय सिंह को हराकर रुकन असेंबली बनी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने ना सिर्फ लोकतंत्र बल्कि देश की जनता के जज्बात की तौहीन करते हुए ऐवान असेंबली में कहा कि नाथूराम गोडसे देशभक्त है और इसका नाम न लिया जाए, जबकि असेंबली में जालियांवाला बाग पर ये राजू की जानिब से बात कही जा रही थी। तब अचानक प्रज्ञा ठाकुर ने देशभक्त नाथूराम गोडसे के बारे में कुछ ना कहे की आवाज लगाई। यह तारीख में पहली बार हुआ है कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के कातिल और आजाद देश का पहला आतंकवादी के असेंबली में राष्ट्रपिता के कातिल को देशभक्त कहा गया। इस देश की बदकिस्मती कह सकते हैं कि आज ऐवानों में ऐसे लोग जाकर बैठे हैं जो देश विरोधी करतूतों में मुलव्विस है, संविधान को बदलना चाहते हैं, संविधान की कदर नहीं करते और अफसोस के इख्तदार पर पजीर हैं। ऐवान में बैठने वाले अक्सर किसी न किसी जुर्म में मुलव्विस हैं। अब तो भगवा लिबास पहनकर कभी हिंदू राष्ट्र तो कभी संविधान बदलकर मनुस्मृति लाने की बात करते हैं। शायद ही किसी मुजाहिद आज़ादी ने यह ख्वाब देखा होगा या सोचा भी होगा कि भारत अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद होने के सत्तर सत्तर साल में ऐसे लोग जाकर बैठेंगे जो अंग्रेजों की चापलूसी और मुखबिरी करने वाले थे। राष्ट्रपिता के कातिल के जिंदाबाद के नारे लगाएंगे, बल्कि माफीनामा लिखकर अपनी रिहाई की भीख मांगने वाले सावरकर को भी वीर कहा जाएगा, बल्कि भारत रत्न की भी मांग की जाएगी। खुद भारत के वजीर दाखिला यानी गृह मंत्री अमित शाह ने मालेगांव धमाकों के मुलजिम की हिमायत करते हैं। धर्मनिरपेक्ष मुल्क मुल्क में धर्म के नाम पर जहर घोलने वाली प्रज्ञा को संसद बनाया जाता है और महात्मा गांधी को हिंदू विरोधी ठहराने की साजिश रची जाती है। प्रज्ञा ठाकुर पर मालेगांव धमाका, अजमेर धमाका, समझौता एक्सप्रेस और भी कई मामलों से तार जुड़े होने के इल्जामात हैं। मालेगांव धमाकों में छह अफरादों की मौत हुई और सौ से भी ज़ायद शहीद हुए थे। इस धमाके में एक मोटरसाइकिल भी इस्तेमाल की गई थी। एनआईए की रिपोर्ट के मुताबिक यह मोटरसाइकिल प्रज्ञा सिंह ठाकुर की थी।
उसी के नाम पर थी। इस धमाके में सिर्फ छह लोग ही मारे गए क्या? ऐसा सवाल भी फोन पर बातचीत करते हुए इसी प्रज्ञा सिंह ने कहा था। ऐसा भी कहा जाता है। शहीद करकरे को लेकर बयानबाजी का भी तनाज़ा रहा कि करकरे को साध्वी प्रज्ञा का श्राप लगा था, इसलिए वह मर गया। बाबरी मस्जिद को शहीद करने खुद गई थी, जिससे मुझे फख्र है। यह खुलेआम कहती प्रज्ञा ठाकुर को देखा गया, जबकि सुप्रीम कोर्ट कहता है कि मस्जिद को शहीद करना गैर संवैधानिक है और गुनाह भी है। लिहाजा इस तरह प्रज्ञा ठाकुर भी बाबरी मस्जिद मामले में मुजरिम बन सकती है। अब फिर से ऐवान असेंबली में यह खुलेआम कहना कि नाथूराम गोडसे देशभक्त था, यह पूरे देश की तौहीन है, लिहाजा इसकी रुकनियत को ही माजूल किया जाए, ऐसा मुतालबा अवाम की जानिब से किया जा रहा है। आखिर इस तरह की बयानबाजी क्या भाजपा की ही कोई साजिश है या देश में भाजपा और मोदी सरकार की गिरती साख को ऐसे उटपटांग बयानबाजी से पुरअमन माहौल में तशद्दुद फैलाने का कोई नया मंसूबा है? ऐवान असेंबली में दिए बयान पर जब हंगामा होने लगा तो अपने बयान से मुकर गई और माफ़ी की नौटंकी की गई। खुद वजीर दाखिला ने कहा था कि नाथूराम गोडसे की हिमायत वाकई अफसोसनाक है। इससे पहले भी वजीर आज़म मोदी ने कहा था कि प्रज्ञा ठाकुर को दिल से माफ़ नहीं करूंगा, पर यह तमाम एक तरह का लोकतंत्र जमहूरियत के साथ मजाक लगता है। अब तो नौबत यहाँ तक आई कि संसद में भी गोडसे जिंदाबाद या देशभक्त के नारे लग, लगने लगे हैं। सस्ती मकबूलियत के आदि प्रज्ञा ठाकुर को जीत दिलाने वाले भोपाल की जनता पर भी कभी कभी अफसोस करने को दिल करता है। क्या आखिर कहीं तो भी देश की जनता भी तो जिम्मेदार है, जो देश की सबसे आला जगह संसद में अब महात्मा के कातिलों के हिमायत में नारे लगते हैं और देशद्रोही कार्रवाई में मुब्तला लोगों की संसद तक हम भी हम ही भेजते हैं, तो कहीं ना कहीं हम भी इसके लिए जिम्मेदार हैं। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।